गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम एक टॉपिक पढ़ेंगे Class 11th NCERT। और आज का जो टॉपिक है वो आपको डायग्राम दिख ही रहा है, श्वसन तंत्र या respiration System. आज हम इसकी स्ट्रक्चर समझेंगे श्वसन तंत्र की, respiration System या श्वसन तंत्र, इसकी हम संरचना समझेंगे। हम वीडियो दर वीडियो हम बनाते चले जाएंगे और इसकी संरचना के साथ साथ हम इसकी वेंटिलेशन के प्रोसीजर को समझेंगे, उसके बाद गैसेस एक्सचेंज किस प्रकार से होता है वो समझेंगे, और उसके बाद लास्ट में टॉपिक दे रखा है इसका वॉल्यूम्स, जो लंग कैपेसिटी के वॉल्यूम्स हैं वो पढ़ेंगे। तो प्रत्येक वीडियो अलग अलग आपकी सामने प्रस्तुत करूंगा मैं। आज हम इसकी स्ट्रक्चर को समझेंगे। श्वसन तंत्र, श्वसन तंत्र मेनली श्वसन तंत्र बोलते किसको हैं? मेनली ऐसा तंत्र जो वातावरणीय ऑक्सीजन को ग्रहण करता है और बदले में सी ओ टू को बॉडी से बाहर निकालता है। मतलब कि गैसीय आदान प्रदान करने के लिए वातावरणीय ऑक्सीजन को शरीर के अंदर इनहेल करना, उसे अवशोषण मतलब कि उसे ग्रहण करना, और स-, शरीर के अंदर जो सी ओ टू बनी है वो सी ओ टू को शरीर से बाहर निकालने के लिए जो सिस्टम काम करता है उसे हम बोलते हैं श्वसन तंत्र। गैसीय आदान प्रदान के लिए बना होता है। गैसों का परिवहन कैसे होता है वो हम डिटेल में अलग से टॉपिक है उसका वीडियो डिस्कस करेंगे, तो सभी बार बार से हम पढ़ते चले जाएंगे। आज हम इसकी पढ़ते हैं स्ट्रक्चर या इसकी संरचना। इसकी संरचना जो है वो आपको यहाँ डायग्राम दिखाई दे रहा है। हमारे जो नासा छिद्र हैं जिसको हम नेजल पोर बोलते हैं, उसके द्वारा वायु को ग्रहण किया जाता है, और नासल चैम्बर जिसको नासा छिद्र बोलते हैं उसके द्वारा वायु को ग्रहण किया जाता है, और वो ग्रहण करते हुए वायु जो होती है वो हमारे ट्रेकिया में आती है, ट्रेकिया या श्वास नली। तो ये ट्रेकिया है। इस ट्रेकिया का मुख्य रूप से जंक्शन पॉइंट जो होता है वो बक्कल कैविटी के साथ होता है। ट्रेकिया के जंक्शन पॉइंट को हम बोलते हैं larynx, और बक्कल कैविटी जहां पर ट्रेकिया मिलती है उसे हम बोलते हैं फेरिंग्स, जिसको हम बोलते हैं ग्रास, ग्रसनी, और इसको हम बोलते हैं स्वर यंत्र। मतलब कि जो ट्रेकिया है उस ट्रेकिया का जो ओपनिंग है जहां से नेजल चैम्बर एंटर करते हैं, या ट्रेकिया का जो फर्स्ट पॉइंट है वो larynx कहलाता है। larynx जो है वो स्वर यंत्र है जो स्वर को उत्पन्न करता है, और उसके साथ साथ बक्कल कैविटी जो भोजन ग्रहण किया जाता है, भोजन ग्रहण करने के स्थान को हम क्या बोलते हैं, फेरिंग्स बोलते हैं। दोनों का आपस में लिंक होता है, और लिंक को अलग करने के लिए एक विशेष टाइप का ढक्कन पाया जाता है, इसको बोलते हैं एपिग्लोटिस। मतलब कि इसी larynx के ऊपर एपिग्लोटिस घाटी ढक्कन पाया जाता है। तो प्रत्येक की संरचना, इस larynx की संरचना को हम डिटेल समझेंगे। पूरा का पूरा ट्रेकिया या श्वास नली जो होती है वो एक तरह की उपास्थि या cartilage की बनी होती है। cartilage या उपा, इसको हम बोलते हैं हाइलिन cartilage, उपास्थि की बनी होती है। उपास्थि मीन्स लचीली हड्डियों की, लचीली मतलब कि अस्थि के समान संरचना होती है, इसको हम उपास्थि बोलते हैं। ये इलास्टिक होते हैं, लचीले होते हैं। लचीला होने का मतलब ये होता है, और इनका आकार जो होता है वो सी शेप में होता है, मतलब कि ये आकार जो होते हैं वो सी शेप में होती है, मतलब कि पूरी तरह से ये ट्रेकिया घेरती नहीं है। जैसे यहाँ आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, यहाँ पर, और उसका ये बैकवर्ड, ये फ्रंट से है और ये इसके पीछे से है। इसको यदि घुमा दें ऐसे तो हमें ये ऐसा दिखेगा। तो ये सी शेप है वो पीछे से बिल्कुल ही ओपन होती है। तो एक घोड़े की नाल के समान संरचना होती है जो सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं और वो लचीले होते हैं, इसको हम cartilage बोलते हैं। ये ट्रेकिया जो होता है वो फेफड़ों दाएं और बाएं, राइट और लेफ्ट, दो फेफड़ों, दो फेफड़े पाए जाते हैं, एक जोड़ी होते हैं जो दाएं और बाएं फेफड़े की तरफ विभक्त हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं ब्रोंकस या हम इसको बोलते हैं ब्रोंकाई। मतलब कि दो ब्रोंकाई हैं, सिंगुलर को हम ब्रोंकस बोलते हैं और प्लूरल को हम क्या बोलते हैं, ब्रोंकाई, या इसको बोलते हैं श्वसनी। हिंदी में क्या नाम बोलते हैं इसको, श्वसनी। तो दो श्वसनियों में बढ़ता है, एक राइट फेफड़ों को और एक लेफ्ट फेफड़े को चला जाता है। तो यहाँ मैंने एक ही फेफड़े की संरचना को बताया है। फिर आगे जाकर ये जो श्वसनी है वो बढ़ जाती है ब्रोंकियोल, जिसको हम प्राइमरी ब्रोंकियोल भी बोलते हैं। श्वसनी मतलब श्वसनिकाओं के अंदर बढ़ती है, श्वसनिकाएं ब्रोंकियोल्स बोलते हैं, प्राइमरी, फिर सेकेंडरी, फिर टर्सरी, इस तरह से उनकी डिवाइडेशन मतलब इस तरह से ब्रोंकियोल निकली, इस तरह से फिर एक में से एक ब्रोंकियोल निकल जाएगी, जिसका आकार डायमीटर जो होगा वो छोटा होता चला जाएगा। फिर इसमें से फिर पतली पतली ब्रोंकियोल्स निकलेंगी, बहुत ही बारीक महीन, उसमें से फिर ब्रोंकियोल निकलती चलेंगी। तो ये प्राइमरी हो गई, ये सेकेंडरी हो गई, ये टर्सरी हो गई, इस तरह से ब्रांचेस चलती जाती हैं। और लास्ट में ये खुलती हैं किसमें, एक संरचना बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं वायु कुपिका। उसे क्या बोलते हैं हम, वायु कुपिकाएं। तो इसको हम वायु कुपिका बोलते हैं या हम इसको बोलते हैं एल्वियोलाई। प्रत्येक एल्वियोलाई अपने ब्रोंकियोल के साथ कनेक्टेड होता है और उसको हम बोलते हैं वायु कुपिका नलिका।
एल्वोलाई डक्ट, इसको क्या बोलते हैं हम? एल्वोलाई डक्ट बोलते हैं। तो वायु कूपिका नलिकाएं जो होती हैं और वायु कूपिका जो है वो पूरे तरीके से वहाँ पर वायु भरी रहती है, एक गुब्बारे के समान संरचना होती है। और वायु कूपिकाओं के चारों ओर, अब इसकी संरचना को देखें, वायु कूपिका में क्या होगा, उस वायु कूपिका के अंदर क्या होता है, मान लो एक ये इससे निकली प्राइमरी और उससे प्राइमरी और उससे क्या निकली, ये एल्वोलर डक्ट निकली इस प्रकार से। इस वायु कूपिका के अंदर एक तरह से क्या होती है, इसके चारों ओर बहुत महीन ही बारीक रक्त केशिकाओं का जाल पाया जाता है, जिसको हम बोलते हैं ब्लड कैपिलरीज। रक्त केशिकाओं का जाल पाया जाता है। तो वायु कूपिकाएं क्या करती है, वातावरण से जो भी ऑक्सीजन आती है वो यहाँ पर इसके द्वारा भर दी जाती है। जो चारों ओर जो रक्त केशिकाएं हैं, इसके चारों ओर रक्त केशिकाएं क्या करती हैं, ये वायु कूपिकाओं के साथ कनेक्टेड में रहती है और बहुत ही महीन बारीक रेशे के समान, बाल के समान हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है जो पूरे पूरे वायु कूपिकाओं को घेरे रखती है, जिसके अंदर ब्लड भरा रहता है, जिसके कारण ये फेफड़े जो होते हैं वो हमें गुलाबी या पिंक कलर के दिखाई देते हैं ब्लड के पाए जाने के कारण। अब वायु कूपिकाओं के अंदर जैसी ऑक्सीजन आती है और ब्लड के अंदर जो सी ओ टू होती है वहाँ पर क्या होता है, गैसीय आदान प्रदान होता है, गैसियस एक्सचेंज होता है। तो इन वायु कूपिकाओं के अंदर विशेष प्रकार से गैसीय आदान प्रदान मदद करती है। इसके साथ साथ एल्वियोलाई के अंदर मुख्य रूप से तीन प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है। टाइप फर्स्ट न्यूमोसाइट, दूसरी टाइप सेकंड न्यूमोसाइट और तीसरी इसमें पाई जाती है मैक्रोफेजेस। इन तीनों का काम क्या है? टाइप फर्स्ट जो न्यूमोसाइट होती है ये गैसियस एक्सचेंज के अंदर मदद करती है, मतलब कि ये गैसों का आदान प्रदान करने में मदद करती है। टाइप सेकंड जो न्यूमोसाइट्स होती हैं इनका एक अलग नाम और है जिसको हम बोलते हैं सरफेक्टेंट कोशिका। सरफेक्टेंट कोशिका क्या बोलते हैं इसको? सरफेक्टेंट कोशिकाएं बोलते हैं। इनका काम होता है वायु कूपिकाओं को पिचकने से या उनको प्रेशर में दबाव के कारण किसी प्रकार से उनको पिचकने से उसके शेप को बनाए रखना, उसके आकार को बनाए रखना मदद करती है। मतलब कि टाइप फर्स्ट न्यूमोसाइट क्या करेगी, गैसेस एक्सचेंज में मदद करेगी। टाइप सेकंड न्यूमोसाइट क्या करेंगी, इसको सरफेक्टेंट कोशिकाएं बोलते हैं। इनका काम होता है प्रॉपर शेप में एल्वियोलाई जो है या वायु कूपिका जो है वो बनी रहे। और थर्ड मैक्रोफेजेस जो होती हैं ये वायु के साथ मान लो कोई धूल के कारण कोई प्रतिजन कोई रोगजनक एंटर कर जाता है तो ये क्या बनाती है, एक तरह की लिम्फोसाइट सेल होती है। लिम्फोसाइट सेल है, इसका मतलब लिम्फोसाइट है तो क्या करेगी, ये रोगजनकों से रक्षा करेगी और उन्हें नष्ट करने का काम करेगी। मतलब कि फेफड़ों को पूरे तरह से शेप देना, फेफड़ों के अंदर कोई रोगजनक प्रवेश नहीं करे और वायु है वो भी एक्सचेंज हो जाए, तो उसके द्वारा क्या करती है ये तीनों कोशिकाएं जो होती है प्रकार करती है, टाइप फर्स्ट, टाइप सेकंड और मैक्रोफेज, ये तीन बार कोशिकाएं होती हैं जो कहाँ पाई जाती है, एल्वोलाई के अंदर पाई जाती है। इसके साथ साथ सी आकार के छल्ले जो होते हैं जिसको हाइलिन cartilage बोलते हैं, वो क्या करती हैं, इन ट्रेकिया को, ब्रोंकस को और जो आगे ब्रोंकियोल्स है उनके आकार को बनाए रखती है, वो भी उसको चिपकने नहीं देती। तो लास्ट में जब सेकेंडरी या टर्सरी जब आगे जाकर उसकी शाखाएं बढ़ती हैं द्वितीय तीसरी, तो वहाँ पर उन cartilage की संख्या कम हो जाती है, यहाँ पर वो cartilage वहाँ पर नहीं पाई जाती। हाँ, ब्रोंकिया और ब्रोंकस, ट्रेकिया और ब्रोंकस के अंदर, सॉरी ट्रेकिया और ब्रोंकस के अंदर क्या पाई जाती हैं, मुख्य रूप से सी आकार के छल्ले पाए जाते हैं। तो फेफड़ों जो होते हैं, फेफड़ों के चारों ओर विशेष प्रकार का आवरण होता है, इसको हम प्लूरल मेम्ब्रेन बोलते हैं। प्लूरल मेम्ब्रेन और फेफड़ों के बीच खाली गुहा पाई जाती है जिसके अंदर लिक्विड भरा रहता है। वो लिक्विड उसको बाह्य चोटों से रक्षा करता है, इसको हम प्लूरल कैविटी या फुफ्फुसीय गुहा बोलते हैं, जिसके अंदर लिक्विड भरा रहता है, जिसके द्वारा क्या करता है ये बाह्य आघातों से रक्षा करता है। इसके साथ साथ पसलियाँ पाई जाती हैं और दोनों फेफड़ों के बीच हार्ट पाया जाता है। फेफड़ों के निचले भाग पर एक मस्कुलर डायाफ्राम होता है, तो हम इसका फंक्शन भी समझेंगे जब वेंटिलेशन हमारा हम पढ़ेंगे टॉपिक नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसके अंदर। तो ये एक संरचना है जिसके द्वारा फेफड़े जो होते हैं वो एक आवरण में बंद रहते हैं, प्लूरल कैविटी, प्लूरल मेम्ब्रेन, और ये फेफड़ों की संरचना इसको वायु कोश से बनी होती है। अब हम संरचना समझें larynx की। larynx क्या होता है, जो स्वर यंत्र है वो कैसे काम करता है। तो आपको यहाँ दो डायग्राम दिखाई दे रहे हैं larynx के।
यहाँ आपको larynx का डायग्राम दिखाई दे रहा है। ये फ्रंट हमारे सामने से जो larynx दिखता है वो है, और ये पोस्टीरियर व्यू इसका, पीछे का व्यू इसकी यदि larynx को ऐसे घुमा दें तो हमें ये ऐसे संरचना दिखेगी, ये सामने से और ये इस प्रकार से पीछे से संरचना दिखाई दे रही है। larynx जो है, जो larynx है वो cartilage का बना होता है, पूरा का पूरा उपास्थियों का बना होता है, और इसमें नो cartilage पाई जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नो cartilage इसके अंदर पाई जाती है। कौन कौन सी cartilage होगी? पहली है थायराइड cartilage, दूसरी होती है क्रिकोइड cartilage, थर्ड होती है एपिग्लोटिस, फोर्थ है आर्टिनॉइड cartilage, फिफ्थ है क्यूनिफॉर्म cartilage, और सिक्स्थ आपको नाम देखे हैं यहाँ पर कैरेनिकुलेट cartilage. उपास्थि होती है, मतलब कि ये लचीली उपास्थियों से बनी होती है, इसको हम cartilage बोलते हैं। तो नौ पर छह प्रकार की है, टोटल नौ है। इसमें से जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड cartilage होती है वो सिंगल होती है, मतलब कि एक एक होती है, ये एक ही उपास्थि की बनी होती है। जबकि फोर्थ और फिफ्थ और सिक्स्थ ये क्या होते हैं, पेयर्ड में होती है। पेयर्ड इसका मतलब तीन और ये पेयर्ड होगी तो छः, टोटल नौ cartilage जो होती है वो पाई जाती है। सबसे बड़ी cartilage होती है थायराइड cartilage होती है, जिसके अंदर थायराइड ग्लैंड होती है। थायराइड cartilage आपको दिखाई दे रही है, ये सबसे बड़ी है। इसी को हम क्या बोलते हैं, एडम्स एप्पल बोलते हैं। ये लेडीज़ या महिलाओं के अंदर ये आकार छोटा रहता है, लेकिन मेल के अंदर जैसे जैसे हार्मोन की फॉर्मेशन होती है ये आकार अपना बढ़ जाता है, तो वो फुली या एक उभार के रूप में गले के ऊपर दिखाई देती है, इसको हम क्या बोलते हैं, एडम्स एप्पल बोलते हैं। ये थायराइड cartilage है। थायराइड cartilage कुछ लिगामेंट के द्वारा ये किससे जुड़ा होता है, ये एपिग्लोटिस के साथ इसको जुड़ा रखता है। दूसरी होती है क्रिकोइड cartilage, जो थायराइड cartilage के जस्ट नीचे होती है, जहां पर भी थायरोक्रिकोइड लिगामेंट पाए जाते हैं जो उनको जोड़े रखते हैं। और इसके साथ साथ तीसरी जो है एपिग्लोटिस, ये एपिग्लोटिस की संरचना आपको दिखाई दे रही है, इसको हम घाटी ढक्कन बोलते हैं। यहाँ आपको दिखाई दे रहा है घाटी ढक्कन। एपिग्लोटिस क्या करता है, एपिग्लोटिस मैंने आपको बताया था कि larynx और फेरिंग्स ये बकल कैविटी का भाग है, ये ट्रेकिया का भाग है, ओपनिंग है, ये बकल कैविटी की ओपनिंग है जो है डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ जुड़ती है। तो दोनों के साथ ये उसे प्रोटेक्शन देती है larynx को। जैसे ही हम भोजन निकलते हैं तो भोजन फेरिंग्स में जाए तो एपिग्लोटिस जो होती है वो भोजन को ट्रेकिया में आने से रोक देती है, भोजन कणों को ट्रेकिया में आने से रोक देती है। तो एपिग्लोटिस का काम होता है, ये भी एक तरह से क्या होता है, घाटी ढक्कन बोलते हैं, एक तरह ढक्कन है जो ट्रेकिया को ढक देता है। कब टाइम, जब भोजन निकल रहे होते हैं, भोजन कर रहे होते हैं। आर्टिनॉइड, क्यूनिफॉर्म और कैरोनिकुलेट जो cartilage है वो पेयर्ड में होती है। तो यहाँ पर आपको थायराइड cartilage का पोस्टीरियर भाग जो होगा किसका बना होगा, आर्टिनॉइड cartilage का बना हुआ जो पेयर में होगी। उसके साथ साथ उन्हीं आर्टिनॉइड cartilage के ऊपर जो अपेक्स भाग है वो क्यूनिफॉर्म cartilage का बना होगा और उसी के साइड में कौन सी पाई जाती है, कैरोनिकुलेट cartilage पाई जाती है। ये भी जोड़ों के रूप में होती है। अब ये cartilage जो होती है वो प्रॉपर शेप देती है और मस्कुलर और मस्कुलर भी होती है, ये फैलती सिकुड़ती रहती है, जिसके द्वारा हम वायु का आदान प्रदान करने में आसानी हो। इसके साथ साथ पूरे के पूरे जो cartilage हैं, इन cartilage में से यहाँ पर आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, ये एक सिंबॉलिक डायग्राम है जिसके अंदर हम इसकी बात करें थायराइड cartilage, क्रिकोइड cartilage और ये आर्टिनॉइड cartilage. ये तीनों cartilage मिलकर क्या बनाती हैं, हमारे वोकल सिस्टम को तैयार करती हैं। वोकल सिस्टम का मतलब ये होता है कि इनके साथ क्या जुड़े रहते हैं, वोकल कॉर्ड जुड़े रहते हैं, वाक रज्जु जुड़े रहते हैं, जो बोलने में मदद करते हैं। कैसे जुड़े रहते हैं ये, ये डायग्राम में दिखाई दे रहा है आपको, वोकल कॉर्ड या वाक रज्जु। वाक रज्जु जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक वाक रज्जु वो होता है जो फॉल्स वोकल कॉर्ड बोलते हैं और दूसरे वाक रज्जु को हम बोलते हैं ट्रू वोकल कॉर्ड या वास्तविक स्वर रज्जु। फॉल्स वोकल कॉर्ड जो होते हैं वो ट्रेकिया, ये फॉल्स वोकल कॉर्ड है, मतलब कि जो ट्रेकियल पार्ट है उसके रूफ के क्षेत्र में पाई जाती है। मतलब कि ट्रेकिया के यदि छत की बात करें जो थायराइड cartilage और उसके ऊपर का भाग जहाँ पर आर्टरी cartilage पाई जाती है उसके ऊपरी भाग पर फॉल्स वोकल कॉर्ड होते हैं। इनका ये कोई भी नो साउंड फॉर्मेशन में कोई भी आवाज़ उत्पन्न नहीं करते, मतलब कि इनका काम केवल cartilage को आपस में जोड़ना होता है, ये कोई भी साउंड उत्पन्न नहीं करते, इसलिए इसे क्या बोलते हैं उसको फॉल्स वोकल कॉर्ड। दूसरे होते हैं ट्रू वोकल कॉर्ड, वास्तविक स्वर रज्जु, जो यहाँ पर ट्रेकिया के छत मतलब कि सरफेस पे पाए जाते हैं, निचले भाग में पाए जाते हैं और उसी भाग के स्वर रज्जु जो होते हैं वो आवाज़ उत्पन्न करते हैं, मतलब कि ट्रू वोकल कॉर्ड जो होते हैं वो आवाज़ उत्पन्न करने में मदद करते हैं। दोनों मस्कुलर होते हैं, मतलब कि ये मसल्स के बने होते हैं। वोकल कॉर्ड मतलब कि स्वर रज्जु जो आवाज़ उत्पन्न करते हैं। तो दो प्रकार के स्वर रज्जु पाए जाते हैं, फॉल्स वोकल कॉर्ड और ट्रू वोकल कॉर्ड। अब वोकल कॉर्ड की जो लेंथ है फीमेल में ये छोटी होती है, लगभग एक पॉइंट दो पाँच सेंटीमीटर से लेकर वन पॉइंट सेवन पाँच सेंटीमीटर होती है, जबकि मेल में इनकी लेंथ जो होती है वन पॉइंट सेवन फाइव से लेकर वन पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर होती है। मतलब कि मेल में इनकी लंबाई जो होती है ज़्यादा होती है और फीमेल में इनकी लंबाई ज़्यादा होती है। हाँ, थिननेस मतलब कि फीमेल के वोकल कॉर्ड पतले होते हैं, जिसके कारण उनकी आवाज़ की पिच बहुत लंबी होती है, आवाज़ तीखी होती है, जबकि मेल के जो वोकल कॉर्ड होते हैं थोड़े से मोटे होते हैं, जिसके कारण उनकी आवाज़ के अंदर क्या होता है, भारीपन होता है। और लंबाई के हिसाब से भी वो ज़्यादा लंबे होते हैं और मोटाई भी ज़्यादा होती है, जबकि फीमेल का वोकल कॉर्ड जो होते हैं वो पतले भी होते हैं और उनकी मोटाई भी कम होती है, दोनों से पतले होते हैं। तो ये है हमारा larynx की संरचना। larynx की संरचना आपको दिखाई दे रही है। उसके बाद क्रिकॉइड cartilage होती है वो ट्रेकिया से जुड़ी होती है और ट्रेकिया के साथ ये सी आकार की हाइलिन cartilage पाई जाती है। पूरा larynx सिस्टम जो होता है वो हमारी C three to C seven जो वर्टिब्री है उसके बीच स्थित होता है। मतलब कि जो हमारी कशेरुका है, रीढ़ की हड्डी की नोटो, जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड है, उस स्पाइनल कॉर्ड की सी थ्री से लेकर सी सेवन तक की जो वर्टिब्री है उसके बीच में वहाँ पर ये वोकल कॉर्ड सॉरी larynx पाया जाता है और larynx के द्वारा स्वर उत्पन्न करने में, आवाज़ बोलने में मदद करते हैं। यदि वोकल कॉर्ड काम नहीं करे तो हम बोल नहीं पाएंगे। तो ये है हमारी संरचना जिसके अंदर हमने respiration System, lungs की संरचना देखी और उसके साथ साथ हमने larynx या हमारे स्वर यंत्र की संरचना समझी। तो इस डायग्राम को आप नोट कर सकते हो नोटबुक के अंदर आसानी से। ये हमारा फ्रंटल व्यू है और ये हमारा पोस्टीरियर व्यू है, जहाँ पर आपको दो वोकल कॉर्ड यहाँ दिखाई दे रहे हैं और एक वोकल कॉर्ड यहाँ पर दिखाई, दो दो वोकल कॉर्ड यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ये हैं कौन से आभासी और ये कौन से हैं ट्रू। ट्रू वोकल कॉर्ड के द्वारा क्या होगा, आवाज़ उत्पन्न होगी। ये क्रिकोइड कार्टिल, आर्टिनोइड cartilage है, ये क्रिकोइड cartilage है, थायराइड cartilage पूरे larynx का क्या बनाती है, पूरा स्ट्रक्चर को वो कैप्चर करती है या पूरे स्ट्रक्चर को ये बनाए रखती है, शेप बनाने में मदद करती है। तो ये था हमारा respiration System का स्ट्रक्चर वाला पार्ट, जिसके अंदर हमने फेफड़ों की संरचना और larynx की संरचना समझी। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम समझेंगे वेंटिलेशन, गैसेस एक्सचेंज कैसे होता है, मतलब किस प्रकार जो रिब्स हैं, जो डायाफ्राम हैं, जो मसल्स हैं, किस प्रकार से गैसेस एक्सचेंज करती है। तो नेक्स्ट वीडियो होगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।